हेलो बच्चों, welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, आज हम आपकी कक्षा चौथी की गणित की पुस्तक के सेकंड चैप्टर कसरत अंकों की के कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चंस शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और उसी के साइड में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, नौ सौ निन्यानवे से एक हज़ार चार के बीच की संख्या कौन सी है? देखो बच्चों, नौ सौ निन्यानवे से एक हज़ार चार के बीच की संख्या बतानी है। नीचे चार विकल्प दिए हुए हैं। क नौ सौ छियानवे, ख नौ सौ सतानवे, ग नौ सौ अट्ठानवे और घ एक हज़ार। तो कौन सी है देखो, नौ सौ छियानवे तो नहीं होगी क्योंकि वह नौ सौ निन्यानवे से पहले आती है, ये भी नहीं, ये भी नहीं, तो कौन सी होगी? घ एक हज़ार। सेकंड क्वेश्चन, एक हज़ार नौ सौ छियानवे से दो हज़ार एक तक के बीच की संख्या कौन सी है? देखो इनमें से क दो हज़ार, ख दो हज़ार दो, ग दो हज़ार तीन, घ दो हज़ार चार। तो ये तो बड़ा आसान है, देखो बता सकते हो आप कि दो हज़ार होगा, है ना। बाकी तो दो हज़ार एक से बाद की संख्याएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन, छह हज़ार से पहले वाली संख्या कौन सी है? क पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे, ख छः हज़ार, ग छः हज़ार एक या फिर घ छः हज़ार दो। देखो बच्चों, ख ऑप्शन में तो सेम संख्या है, ग में दिख ही रहा है एक ज़्यादा है और इसमें भी दो ज़्यादा है, ठीक है। तो देखो ये वाली देखो, क्या ऑप्शन में छः हज़ार में से जब एक घटाएंगे तो क्या आता है? देखो पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे। तो पहले वाली संख्या कौन सी होती है? जब कुछ कम किया जाए, ठीक है, और जस्ट पहले वाली एक कम, तो कौन सी संख्या हुई छः हज़ार से पहले वाली? ये वाली, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे के बाद वाली संख्या कौन सी है? तो देखो बच्चों, बाद वाली संख्या कौन सी होती है? जब संख्या में कुछ जोड़ते हैं तो बाद वाली संख्या निकल कर आती है, परंतु तुरंत बाद वाली संख्या कौन सी होती है? जब उसमें एक जुड़ जाता है। नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में एक जोड़ेंगे तो देखो कितना आएगा, ये देखो कितना आया, दस हज़ार आया। तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे के बाद वाली संख्या कौन सी है? दस हज़ार। देखो कहाँ पर है, ये है ख ऑप्शन दस हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन, एक सौ अट्ठानवे, आठ सौ उन्नीस, नौ सौ अठारह है, आठ सौ इक्यानवे में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? तो देखो बच्चों, सबसे पहले इनमें देखेंगे कि कितने अंकों की संख्याएं हैं। ये तीन तीन अंकों की संख्याएं हैं, ठीक है, क्योंकि अगर तीन अंकों की संख्याओं के साथ इनमें कोई चार अंकों की संख्या होती तो वो बड़ी होती सबसे, ठीक है, क्योंकि ये तीन ही अंकों की संख्याएं हैं सभी तीन तीन अंकों की, तो ये इकाई, दहाई, सैकड़ा, सैकड़े वाली संख्याएं हैं सभी। तो हम क्या देखेंगे, हम इनमें देखेंगे अब कि सैकड़े के स्थान पर क्या अंक है, कौन सा अंक सबसे बड़ा है। जो अंक सबसे बड़ा होगा सैकड़े के स्थान पर वही संख्या बड़ी होगी। देखो यहाँ पर वन है, एक है, यहाँ आठ, नौ और यहाँ आठ। देखो तो सैकड़े के स्थान पर यहाँ पर इस संख्या में नौ है, है ना, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी हुई? नौ सौ अठारह। तो देखिए कहाँ है ग ऑप्शन, यही हमारा सही उत्तर है। सिक्स्थ क्वेश्चन, मैं कौन सी संख्या हूँ यदि मेरे इकाई का अंक छः, दहाई का अंक तीन और सैकड़े का अंक नौ है। देखो बच्चों, इकाई, दहाई, सैकड़ा, तो आपको पता ही है, देखो इकाई इधर होती है, फिर दहाई और फिर सैकड़ा, ठीक है। तो यहाँ पर अब इनको इनकी स्थिति में रखते जाएंगे, इनकी पोजीशन में। इकाई का अंक कितना है? छः, तो इकाई का अंक कहाँ रखेंगे? यहाँ पर। अब दहाई का अंक कितना है? तीन है, तो दहाई की जगह पर रखेंगे। अब सैकड़े का अंक है नौ, तो सैकड़े की जगह रखेंगे। देखो क्या संख्या बनी, नौ सौ छत्तीस। तो इसका सही उत्तर क्या है? ग नौ सौ छत्तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेवेंथ क्वेश्चन, मैं कौन सी संख्या हूँ जिसका सैकड़े का अंक छः है? देखो सैकड़ा किधर होता है? इकाई, दहाई और सैकड़ा, ठीक है, यहाँ से तीसरे नंबर पर सैकड़ा होता है, ठीक है बच्चों। तो देखो यहाँ पर तीसरे नंबर पर सैकड़े के स्थान पर छः किस संख्या में है? देखो इस वाली संख्या में है ना छः, बाकी तो वैसे भी किसी में भी छः है ही नहीं, तो हमारा आंसर होगा ख छः सौ। एट्थ क्वेश्चन, मैं इकाई का अंक इतना हूँ जितनी तुम्हारी एक हाथ की उंगलियां। एक हाथ की कितनी उंगलियां होती है? पांच होती है ना।
और सैकड़े का अंक कितना हूँ जितनी तुम्हारी आंखें। आंखें कितनी होती हैं? दो। अब सोचकर बताओ मैं कितनी संख्या हूँ। देखो बच्चों, यहाँ पर भी ऐसे ही करेंगे ना, इकाई, दहाई और सैकड़ा। ठीक है, तो ये किसका अंक है? इकाई का। इकाई के स्थान पर रख देंगे पाँच। और ये किसका अंक है? सैकड़े का। सैकड़े के स्थान पर रख देंगे दो। अब देखो दहाई तो दी ही नहीं हुई, तो इट मीन्स दहाई कितनी होगी? ज़ीरो होगी। तो क्या संख्या बनी? दो सौ पाँच। तो इसका सही उत्तर है कै दो सौ पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन, मैं तीन अंकों की संख्या हूँ, चार सौ पाँच सौ के बीच में आता हूँ। मेरे इकाई का अंक एक है। देखो इकाई का अंक कितना है? एक। ठीक है, और मेरी दहाई इकाई से दो गुना है और सैकड़ा इकाई के अंक से चौगुना है। देखो बच्चों, पहले तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? इकाई, और यहाँ दहाई, और यहाँ सैकड़ा। ठीक है, तो इकाई का अंक कितना दिया हुआ है? एक। और कहा है कि दहाई इकाई से दो गुना है। इकाई एक है तो दहाई कितनी होगी? दो गुना। एक को दो से गुना कर दो, कितना? दो आएगा। अब कहा कि सैकड़ा इकाई के अंक से चौगुना है, इकाई का अंक एक है और फिर सैकड़ा कितना होगा? चौगुना, चार गुना, तो यहाँ चार। देखो संख्या क्या आ गई? चार सौ इक्कीस। देखो कहाँ पर है? ये रहा गै चार सौ इक्कीस। यही सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर टेन, मैं आपको तीन अंक देता हूँ। इन अंकों का प्रयोग करते हुए सबसे बड़ी संख्या बनानी है। दो, तीन, पाँच से बड़ी से बड़ी क्या संख्या बनेगी? देखो बच्चों, यहाँ पर दो, तीन, पाँच, तीन अंकों की संख्या बनेगी, मतलब सैकड़े तक बनेगी। देखो इकाई, दहाई और सैकड़ा, तीन अंकों की है ना, तो सैकड़े की संख्या बनेगी कोई। तो सबसे बड़ी संख्या बनानी होती है तो जितने अंक होते हैं ना संख्या में, उसमें लेफ्ट साइड वाला, सबसे लेफ्ट साइड पर जो अंक होता है वो सबसे बड़ा होना चाहिए, तो वो संख्या सबसे बड़ी होगी। फिर उसके बाद जो उससे राइट साइड में है, ठीक है, जिसकी स्थिति उससे राइट साइड में है उसको उससे छोटा, फिर उससे छोटा, इस तरीके से लिखते जाते हैं। तो जैसे यहाँ पर तीन अंक हैं तो सैकड़ा सबसे लेफ्ट में है, है ना, तो यहाँ पर क्या रखेंगे? सबसे बड़ी संख्या। इन तीनों में से सबसे बड़ी कौन सी संख्या है, कौन सा अंक है? सबसे बड़ा अंक है पाँच, और फिर है तीन है, तो मैंने बताया था आपको, फिर उससे छोटा और फिर सबसे छोटा रख देंगे दो, तो यह है सबसे बड़ी संख्या बनेगी पाँच सौ बत्तीस।
तो आंसर हुआ घ पाँच सौ बत्तीस। तो बच्चों, यहाँ पर कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आंसर्स की प्रैक्टिस की हमने, है ना? आपको इनकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लेनी है क्वेश्चन आंसर्स की सभी की। बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इसका सेकंड पार्ट नेक्स्ट वीडियो में मैं कराऊंगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।